डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार विद्यार्थी मित्रो डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी अम्दावाद खाते चैतन्य स्टूडियो मा आपनु स्वागत छे हो डॉक्टर विनोत कुमार माजी राना आशिशन प्रोफेसर संस्कृत डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी मा हवे आपनने मुख्य विशे संस्कृत यस्वाई मां मुख्य विशे संस्कृत यस्वाई मां त्रण पेपरो भनवानम ना होई छे त्यनी अंदर प्रथम पेपर यस्वाई स्केटीम टू जीरो थ्रे जमां आर्स महा का व्यो प्रथम पेपर मां तेनो अभ्यास करवानों छे त्यार बाद मुख्य विशे संस्कृत दिजू पेपर जे छे ते छे टू जीरो फोर जमां वैदिक साहित्य अने उपनिसद अने त्यार बाद तिजू पेपर एटलेके एस के टीम संस्कृत टू जीरो फाइव जे पेपर नुँ नाम छे अलंकार सास्त्र और नाट्य साहित्य आजे आपडे आ अलंकार सास्त्र और नाट्य साहित्य ना पेपर नो अभ्यास करीशू हवे पेपर पांच एस के टीम टू जीरो फाइव मा यहमा कुल सत्तर एकमो आपेला शें अने ते सत्तर एकमो पांच विभाग मा विभग्त थैला शें एटले के प्रथम विभाग मा पांच एकमो आपेला शें बिजा विभाग मा चार एकमो त्री जा विभाग मा चार एकमो अने चोथा विभाग मा चार एकमो आप कोल मरिल ने 71 अभ्यास करवानों छे तेमा थी प्रथम विभाग मा आजे अलंकार सास्तर नो परी चाहे अने काविय प्रकास उल्लास एक तेनी अंदर पांच विभागों जे एमा थी प्हला विभाग नी अंदर तेमा पांच एकम नो अभ्यास जो ये तो प्रथम एकम मा आलंकार सास्तर ने तेनी विचार परंपारा डिजा एकम नो नाम छे आचारिय मम्मट अने काविय प्रकास सामान्य परी जए त्यार बाद त्रिजा एकम नो नाम छे काविय प्रकास उल्लास एक कारी का एक अने बे त्यार बाद एकम नमबर चाहर काविय प्रकास उल्लास एक कारी का त्रोंड अने एकम पांच जनु नाम करन छे काविय प्रकास उल्लास एक कारी का चार अने पांच तो आ थया प्रथम विभाग ना पांच एकमों तो एवा पांच विभागों आपने आप ये परमा जोवा नाशें अत्यारे आपड़े प्रथम विभाग अलंकार सास्त्रनों परीचै अने काविय प्रकास उल्लास एकमा तेनी एंदर एकम वन अलंकार सास्त्र अने तेनी विचार परंपरा विशे वात करी जोओ तो त्यामा अलंकार सास्त्र अलंकार सब्दनी आपड़े विद्पत्ती अने तेना अर्थो जोईये तो अलंकार सब्द अलं अने कुरू धातू पर्थी बनियो जे अलंनो अर्थ भूशन थाहे जे अर्थात सोंदरी आपू सुभावू कवी पोतानी काव वियरूपे देहने अलंकार वगेरे थी सोभावानो सोंदरी आपानो प्रयत्न करे शे तो अहिया अलं सब्दनो अर्थ सोभावू अथातो सोंदरी आपू अर्थाने सब्दना कावियनी अंदर वे सोभावानो प्रयत्न करे शे तेने अलं सब्द निकले के पर्थी उत्री आप तो अलंकार सब्द कहवाई शे जे कावियनी अर्थात जे अलंकुरूत करे तेने अलंकार कहवाई हवे आचार्य डंडी पोताना काविय दर्समा जनावल शे के काविय सोभा करान धर्मान अलंकरान प्रचक्षते काविय दर्स बे एकमा अर्थात कावियनी सोभा करनारा धर्मों ने अलंकार कहवाई अलंकार सास्तर ने अंग्रेजी मा लिट्रेररी क्रिटीसिजम कहेशे गुजराती मा जहने साहितिक विवेचना कहवाई शे अने संस्कुरुत मा तेने अलंकार सास्तर कहवाई शे तो आगल जोता आ अलंकार सब्द जहें सब्द अलंकारो तथा अर्था अलंकारो माटे वप्रायो छे एटले के काव्याने अस्तित्वमा आननार काव्यानी सोभावधारनार तथा काव्याने सुन्दर अभिव्यक्ति आपनारा काव्याना विविन अंगो आ पर्थी एवो अर्थ थाए के काव्याना विविन अंगो नी विश्त्रूत आलो चना विवेचना जहमा करवामा आवे छे ते अलंकार छे जहम सब्दोनी स्पष्टता स्पष्ट उचारन साथ जाती पूरोज वचननू पालन वाक्य रचना अर्थ वगेरे व्याकरनाज अलंकार नो छे तेज रिते काव्यानी व्याक्या दोसो गोन रिती रश ध्वनी अलंकारो वगेरे काव्याना अलंकारो छे आ बदा थी विश्त्रो चर्चा आपड़े आ अलंकार सास्त्र मा करवा मा आपसे हैं त्यार बाद जो ये तो अलंकार उपरांत काव्यानी सोभा मा अभीव रुद्धी करना रात तत्व तो त्यामा अलंकार सब्दनो अर्थ अमुक समय सुधी उपमा रुपक की उप्रिक्षा वगेरे अलंकारो संदर्बेज मर्यादी थतो जो के वईदिक समय मा तो आ अर्थ खुबच व्यापक अतो तेमा कद्य पद्य बद्दूज सर्जन ते काव्या गनातो अलंकार सास्त्री माटे काव्या सास्त्री अथ्वा तो साहित्ती सास्त्री सब्दपन प्रयुजाईलो जुआ मलेशे अलंकार सिवाईना आ अन्य तत्वो मा रश, रिती, गून, वृती, आउचित्य, वक्रोक्ती अने ध्वनी नो, समावेश थाये जे, आब अधि जृते, आवा तत्वोने आधारे काव्या सास्त्र नी आब अधि विवीद परंपरावो क्रमशह अस्तित्वमावी आथे, आपड़े, अलंकार सास्त्र ना जे प्राचीन उल्लेखो, जो आजहिये तो, अलंकार सास्त्र ते प्राचीन समय थी, वेद, रामायन, महाभारत, आवा प्राचीन ग्रंथो माद, पन तेनो उप्योक ठत्तों हतो तो, आपड़े, अलंकार सास्त्र नी प्राचीन ताना उल्लेखो तपासिये तो, तेमा वैदिक सहित्य, अंतर गद, ब्रामन ग्रंथो अने उप्र निसदों मापन घने स्थले अलंकारो नो सुन्दर विनी योग थेलो जनाई शें कठोपनिसर ना एक मंत्र ना सचोठ रुपक अलंकार प्रयोजाईलो छें तेल छें आत्मानम् रथिनम् विद्धी सरीरं रथं एवतू उरुद्धीम् तू सारथिम् विद्धी मनह प्रग्रम एव चां कठोपनिसर एक त्रन त्रनमा जनाविशें अर्थाथ आत्माने तू रथनो स्वामी रथि जान शरीरं रथं एवतू अर्थाथ शरीरं ने रथ समझ बुद्धीम् तू सारथिम् विद्धी बुद्धीने तू सारथि जान अने मन प्रग्रम एव चां अर्थाथ मनने एने लगाम समझ वेदांग अंतरगद निरुक्तमापन यास्काचारिये इव यथा वत जेवा उपमा वाचक सब्दों नो प्रयोग करयो छें त्यार बाद अश्टा ध्याई पानिनिना जेवा व्याक्रन ग्रंथोना रचेहिता मुने पानिनिये पन उपमान उपमे साधारन धर्म अने उपमा प्रतिपादक सब्दों नो प्रयोग जुदा जुदा सुत्रों मा करेलो जनाई शें तेवी जिरिते यासका चारिय अने पानिनी मुनी इस्वीशन पूर्वे पान्सो पहला थेगाया एकले अलंकार विशयक आ उल्लेखो तेनी प्राचिनता धर्शावे छे आ बन्ने वैया करनोनी पन पूर्वे रचायला रामायन महाभारत जेवा आदी महाकाव्योमा पन खूब सुन्दर रिते आलंकारिक प्रयोगो आपनने जोवा मलेशें त्यार पछी भरत मुनीना नाट्य सास्त्र नू सर्जन इसी सन पूर्वे बिजी सदी नू मनाई शे त्यमा पन आलंकारिक तत्तुओनी चर्चा नाट्य सास्त्र ना विवीट अंगो तरीके थैली शें एनो अर्थ ए थयोके नाट्याचारिय भरत मुनी रचित नाट्य सास्त्र ए आलंकार सास्त्र विशयक स्वतंत्र अने सर्व प्रत्थम ग्रंथ कही शकाए नाट्य सास्त्र पन ए अलंकार सास्त्र नूच एक अंग शें त्यार बाद आचारिय भामह इस्वीशन साथमी सदी ना उत्रार्धमा अथवा आठमी सदी ना पूर्वय काविय अलंकार नामनो ग्रंथ रचियो आ ग्रंथ अलंकार सास्त्र नो महत्व पूर्ण ग्रंथ गनाये शें जो कि भामहे पन एमनी पूर्वय ना अलंकार सास्त्र ना मतो पन टांक्या शें जहें दर्सावे शेके एमनी पूर्वय पन अलंकार सास्त्र नी चर्चा करनारा विद्वानो हता राज सिखरे तो तेमना काव्य मिमान सा नामना ग्रंथ मा तेमने विभिन अलंकार सास्त्रियों ने मतनी समग्र सुची आपी दिदीशें जहें अलंकार सास्त्री नी प्राचिंता अने व्यापकता साबित करेशें वदूमा राज सिखरे तो उपकार त्वाद अलंकार ह सप्तमम अंगम अर्थात एम कही ने अलंकार सास्त्र ने सात्मा वेदांग तरीके नवाजियू तो आबध्धाज उलेखो पर्थी एम कही शकाई के है अलंकार सास्त्र ते गणूँ प्राचिन होई सके अलंकार सास्त्रे नी प्राचिंता अहीं आपनने सीध थती जुआ मलेशे अलंकार सास्त्र ना अन्य नामो नो उल्लेख जुईये तो अलंकार सास्त्र ने क्रिया कल्प तरही के पन ओल्लुखवा मावेशे अलंकार सास्त्र माटे आचर्य पामः वगेरे नी पूर्वे क्रिया कल्प एवो सब्द वपरातो हतो एवु डॉक्टर रागहर उदारन आपिन साबित कर्युशे वहसायन काम्सुत्र माँ एक त्रण सुल्मा जे चोशट कलावों नू वर्णन मलेशे तेमा क्रिया वीड त्वश् सब्द कहाविय क्रिया कल्प माटे प्रयोजायलो जोवा मलेशे ललित विस्तर नामना बहुद ग्रंथमा पन आज सब्द प्रयोग थहलो शे जै मंगलाकार नामना ठिका कर आज सब्द समझावता लखे शेके क्रिया कल्प इती काविय करन विदिही काविय अलंकार इत्यर्थ अर्थाद क्रिया कल्प सब्द नी काविय शास्त्र इतले के अलंकार शास्त्र अभीप्रेत छे एम कही परन्तु सास्त्र ना इत्यास मा आ सब्द बहु प्रसिद पामेलो नथी जुआ मलतो त्यार बाद अलंकार सास्त्र ने काविय अलंकार तरीके पन उल्खवा मावेश है तो अलंकार सास्त्र ना प्रारंब ना समय गालामा आ सास्त्र ने माटे काविय अलंकार जेवो सब्द प्रयो जातो हसे एउ लागे शे कारण के काविय अदर्ष ना करता डंडी सिवाए अलंकार सास्त्र ना प्रारंब ग्रंतो ना नामो आप्रमाने आपनने जोहा मले शें त्यमा जो ये तो काविय अलंकार आचार्य वामह इस्विशन सात्मी के आठमी सरी त्यार बाद काविय अलंकार उद्वट इस्विशन आर्षो त्यार पची काविय अलंकार सुत्र आचारिय वामन इस्विशन आर्षो अने काविय अलंकार आचारिय रुद्रट इस्विशन आर्षो पचार तो आपने आब धाच ग्रंतो ना नाम जोया त्यामा काविय अलंकार सब्द आचारिय भामह उद्वट आचारिय वामन आचारिय रुद्रट वगेरे त्यामना ग्रंतों मा अलंकार सब्द प्रयोजियो शें अहीं प्रयोजायलो अलंकार सब्द मात्र उपमा वगेरे अर्थ अलंकारों के अनुप्रास यमक वगेरे सब्द अलंकारों पुर्तूज सिमित न थी पन काव्यना सउंदर यना अर्थ नो बोधक पन छें आचारिय डंडी अने आचारिय वामन पन अलंकार सब्द ने घना व्यापक अर्थ मा ग्रहन करवानू सुचुए छें आहम अलंकार सब्द अलंकार सास्त्र ना प्रारंबीक समय काव्यना बद्धाज सुभादायक तत्त्तों ने बोध करावना रोहतो अने तेथीज काव्य अलंकार सब्द थी काव्यनी संदरिय दर्शक शास्त्र एवो लाक्षनिक अर्थ ग्रहन करवानों छें तेथीज अहियां कहुँ छे के संदरियम च अलंकार ह। त्यार बाद अलंकार सास्त्रने साहित्य सास्त्र तरिके पन उल्खवामा आवेशें। अलंकार सास्त्रना परवर्ति कालमा अलंकार सास्त्र माटे साहित्य सास्त्र सब्द विशेश्रिते प्रचलित बन्यों। चौदमी सदीम मा थै गहेला आचारिय विश्व नाथे पोताना ग्रंथनु नाम साहित्य दर्पन एवु राक्यू। दसमी सदीमा थै गहेला आचारिय कुन्त के एमना वक्रोक्तिक जीवित नामना ग्रंथमा स्पष्ट लख्यू छे। के साहित्यम अनयो हो सोबा सालितां प्रती काप्यसव। अन्युना इती रिक्तम्त्वम नो हारियम स्थितिही। अर्थात सब्द अन्य अर्थनु सहित्व एज काविय। यह आचारिय बामा है पन कावियनी व्याख्या आपती वक्त हैं। कहीं दिदू हतू। के एनेज आचारिय कुन्त के वदुश्पस्ट करता जनाविय। के कावियमा संदरिय धानने माटे सब्द अन्य अर्थ बन्नेनी एक समान मनोहारी अवस्थिति होवी। यहनु नामज सहित्य। तो नवमी सदीमा थै गयला आचारिय राज सिखरे पन पोताना अलंकार सास्त्रिय ग्रंतनु नामज काविय मिमान सा राख्यों। तथा पंचमी सहित्य विद्या इती याया वरियह यू कहिने सास्त्रने माटे विद्या सब्द प्रयोक करें। आम सब्द अने अर्थनु सहाचरिय सहित्य भावह धरावता काविय नी चर्चा करनार अलंकार सास्त्रने सहित्य सास्त्र नामथी पन ओलखवामा आवेशे। तो आब धाज अलंकार सास्त्रना बिजाक कहा नाम थरीके उलखवामा आवेशे। तो तेमा काविय सास्त्र पन अलंकार सास्त्रने काविय सास्तर थरीके पन उलखवामा आवेशे। संस्कृत मां काविय सब्द थी समस्त ललित साहित्य अभिप्रेत छें। कव धातु उपर थी काविय सब्द बन्यों छें। कव एटले बोलुओ अथ्वा असाधरन रिते बोलुओ एवो अर्थ थाए। रुग्वेद ना रुशियो कवियो कहवाता। उपनिसदो ना रुशियो पन कवियो कहवाता। आरिते कवी एटले द्रश्टा अथ्वा आर्थ द्रश्टा त्रिकाल ग्रियानी। आ संसार नो मनुशिय जे रहस्यो ने उकेली न सके ते रहस्यो ना उंडान नो पार कवी पामी सके। पोता ना काविय थी ते मानव जीवननु मन रदय अने आत्मानु खनेक शने नमिनताने पाम्तु रमनियता सभर दर्शन करावे। आवा उच्य काविय सहित्यना विवेचन सिद्धान तोनो जे सास्त्रमा रचाया होई तेने काविय सास्त्र तरीके उल्खवामा हवे शे। काविय सास्त्र काविय ना विविन अंगोनी सास्त्रिय आलो चना विवेचना करे शे। आम अलंकार सास्त्र माटे तेना विकास्तनी साथे साथे विविन नाम करन करवामा आविया। तो आपड़े आ अलंकार सास्त्र ने अन्य आ बधाच नामो थी आपड़े तेने ओल्खी सेकाई शे। तेहार पची आपड़े आ विभागनी एंदर एकम एकमा आपड़े अलंकार सास्त्र ने तेनी विचार परंपरा विशे विगते चर्चा करी। तो विद्याथी मित्रो तेना जे संदर्व गरंथ छे ते जो ये तो काविय प्रकास डौक्टर सुरिखाबेन पतेल पाच्ष्वा पब्लिकेशन अम्दावाद त्यार बाद वैदीक सहित्य अने संस्कुरती। ते छे डौक्टर गौतम बटेल इन्योशिटी गरंथ निर्मान बोड अम्दावाद अने त्यार पचिनो जे गरंथ काविय लंकार भामह डौक्टर रमेश सुकल पाशो पब्लिकेशन अने नाट्य सास्त्र एक ब्येख छौ डौक्टर अजीत ठाकोर जे पाशो पब्लिकेशन अम्दावाद। अने काविय दर्श डौक्टर अंतराय रावल पाशो पब्लिकेशन अम्दावाद। तो विद्यार्थी मित्रो आजे आपड़े अलंकार सास्त्र अने नाट्य साहित्य ना पेपर मां SKTM 205 मां विभाग एक अने एकम एकनो विगते अभ्यास करेो ते बदल आपनो आभार अस्तु जयतु संस्कृतं जयतु बारतं। स्वाद्या यह पर्या मंता पहाँ